जैशे राम आप सभी को अथ्रे की हादिक शुपकामना है जैसा कि आप सब जानते हैं घर में अभी फिलाल बंध है तो लगा कि स्टूडियो से बाहर निकल के आज कहीं ओपर एरिया में वीडियो बनाते हैं इसलिए रूम से छत्की और आगमन हुआ एक और चीज 2526 तारिक को जैसे आप लोगों को बताया गया था कि मैरेज पर वेबिनार है उस पर काफी सारी को एरिज आए थी कि उसमें क्या-क्या टॉपिक आप कवर करने वाले है तो यहां पहले तो मैं यह बता दू कि जिन लोगों ने मेरा मुंबई वेबिनार सेमिनार अटेंड किया था जो धरमेशी और जैराज भाई ने आयोजित किया था तो उन लोगों को यह करने के आविशकता नहीं है कुछ-कुछ कोस वही रहने वाला है तो जिन लोगों ने भी उसके लिए आविदन दे भी दिया है तो प्लीज मैं अभी से कहूंगा आप अपना विड्रॉ कर लें क्योंकि टॉपिक वही रहने वाला है उसी को मैं यहां रिपीट कर रहा हूँ उस टाइम ओडियन्स कम थी इस बार दोड़ा ओडियन्स जादा होगी तो टॉपिक क्या क्या रहेगा मैं एक बार फिर कवर कर देता हूँ देगे सबसे पहले तो जिस विशे पर हम बात करेंगे वो है कि क्या कुछ-कुछ क्या विशकता है भी की नहीं काफी लोग कुण्डी मिलान में विश्वास नहीं रखते हैं उन्हें लगता है कि बहिया कुण्डी मिलान का क्या फायदा अगर जिस तरह का पार्टनर आपके चार्ट में लिखा है उसी तरह का पार्टनर आपको मिलना है कुंड़ी मिलान में time waste क्यों किया जाए तो एक तो इस विशे के बारें बात होगी दूसरा कि conventional method क्या है कुंड़ी मिलान के कुंड़ी मिलान कैसे बताया गया शास्तों में करने के लिए जैसे आपने सुना होगा आश्ट कोट मैचिंग क्या होती है मांगलिक दोश क्या होता ह यह सब पर हम चल्चा करेंगे इसके बाद टाइमिंग ऑफ मैरेज को लेंगे टाइमिंग ऑफ मैरेज में क्या लेज सकते क्या क्या हम कवर करने की गोईश करेंगे कि जिन लोगों की पत्रिका ना भी हो तो क्या हम उनकी कुंड़ी दिना बनाए भी उनकी मैरेज के टाइमिं इसके अलावा यह तो रहा वो जो common topic है जो आपको कही ना कही मिल जाएंगे इसके बाद हम बात करेंगे unconventional method of chart matching नॉर्मली जिस पक्ष को देखा नहीं जाता है और सिर्फ software के थूझ चार्ट मैचिंग कर दी जाती है इसके बात कर दी जाती है तो उससे आगे क्या है और जिस चीज को देखना अनिवादे है वो हम बाते करेंगे कि chart matching कैसे करनी चाहिए उसमें अश्टक वर्क का भी रोल आता है वो भी मैं आपको बताऊंगा इसके अलावा दशा compatibility लेकिए husband wife की marriage के बाद कई बार ऐसा देखने में आता है कि वैसे तो बहुत अच्छी बन रही है दोनों में बहुत अच्छा लंबा relation चल रहा है लेकिन एक समय ऐसा आता है जहां पर दोनों में इतना तनाव हो जाता है कि एक दूसरे की शकल देखना भी बदाश नहीं होता है और अगर उस अवधी को कुछ समय के लिए टाल दे या निकाल दे तो वापिस वो वैसे ही हो जाते है जै उन्हें निभाना है तो किस जरीये से किस किन-किन बातों का ध्यान रखकर वो अपनी married life को और improve कर सकते हैं कहां पर क्या परिशानी है क्या दिक्कते आती है वो सब हम discuss करेंगे इसके अलावा extra marital affair इसको कैसे हम ignore कर सकते हैं कि तीसरा बंदा हम दोनों के बीच में involved हो गया है जिस वजह से अब relationship में वो प्रगाड था वो affection नहीं बचा है तो वो कैसे चार्ट में देखते हैं कि इस तरह की गुंजाईश कैसे बनती है इसके अलावा गोचर का जो impact है married life पर वो कैसे देखा जाता है और कहां देखना चाहिए वो वक्रीग है किस तरह आपकी married life पर असर दाल सकते हैं इस बारे में बात होगी फिर practical examples हम इसके बारे में लेंगे किस किस practical chart लेंगे और में इन सब बारे में बाते करेंगे और यह तो वैसे भी लेना ही था मतलब अगर आप सोचिए theoretical part करेंगे तो जब तक practically chart में ना apply करें तब तक उत्तर कैसे आएगा इसके अलाव विवाह वाले वेबिनार में जो 25 और 26 तारिक को होने वाला है और जिससे मैंने कहा मुंबई वालोग जिन्नों ने वो seminar अटेंड किया था उनको में मेरा निवेदन रहेगा कि आप अपने seat book ना करवाएं क्योंकि आपकी seat book होने को ऐसे जो कोई और कर सकता है वो नहीं कर प सकते हैं कारक और भाव के संबंद को कैसे देखना चाहिए यदि इस विशह में आप जानना चाहें तो यह जो नीचे वीडियो दिया गया है इस पर आप लिक कर सकते हैं मिलते हैं अंकली बाद